विदाई संभाषण। विदाई संभाषण पाठ के लेखक बाल मुकुंद गुप्त हैं। बाल मुकुंद गुप्त जी का जन्म 1865 को रोहतक, हरियाणा में हुआ था और इनकी मृत्यु 1907 में हुई थी। इनकी मुख्य रचनाएँ श्री शंभु के चिट्ठे चिट्ठे और खत, खेल तमाशा। इसके साथ साथ इन्होंने अखबार चुनार, हिंदुस्तान, हिंदी, बंगवासी और भारत मित्र आदि प्रमुख अखबारों का संपादन काम किया है। बच्चों, बाल मुकुंद गुप्त जी राष्ट्रीय नवजागरण के सक्रिय पत्रकार थे। विदाई संभाषण ये पाठ है। यह पाठ शिव शंभु के चिट्ठे से लिया गया है। इस पाठ का जो सेंट्रल आइडिया है, केंद्रीय भाव है, वह यह है कि इस पाठ में जब वायसराय कर्जन थे देश में, जो कि 1899 से लेकर 1904 तक रहे, आफ्टर देन फिर से उनको पाँच साल के लिए वायसराय बना दिया गया था। लेकिन बाद में वो 1905 तक ही रह पाए। हालाँकि उनको दो बार के लिए वायसराय बनाया गया, लेकिन बाद में उनको उन्हें इस्तीफा दे दिया और ये क्या है, पूरी तरह से वो दो पंचवर्षीय का कार्यकाल वो पूरा नहीं कर पाए। वास्तव में बच्चों, इस पाठ में वायसराय कर्जन के शासन में जो भारतीयों की स्थिति का खुलासा किया गया है, कहने के लिए लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में विकास के बहुत सारे काम हुए, नए नए आयोग बनाए गए, किंतु उन सब का उद्देश्य शासन में गोरों का वर्चस्व स्थापित करना था और साथ में भारत के संसाधनों का अंग्रेजों के हित में कैसे सर्वोत्तम उपयोग किया जाए, यही उनका मेन उद्देश्य था, एम था।
लॉर्ड कर्जन ने हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों का वर्चस्व स्थापित करने के लिए पूरा प्रयास किया। वे सरकारी निरंकुशता मीन्स गवर्नमेंट की डिक्टेटरशिप के जो पक्षधर थे वो, इसलिए उन्होंने क्या किया कि जो प्रेस थी उसकी स्वतंत्रता पर बैन लगा दिया, उन्होंने प्रतिबंध लगा दिया। लास्ट में होता क्या है बच्चों कि जो काउंसिल में अपने मनपसंद अंग्रेज सदस्य की नियुक्ति करवाने के चक्कर में उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट से जो पत्राचार हुआ तो उसमें उन्होंने इस्तीफा दे दिया। ठीक है, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, उसके इस्तीफा को स्वीकार कर लिया और वो वापस इंग्लैंड चले गए। इस पाठ में लेखक ने भारतीयों की बेबसी, दुख और लाचारी को व्यंग्यात्मक ढंग से लॉर्ड कर्जन की लाचारी से, उसके दुख से, उसकी बेबसी से जोड़ने का प्रयास किया है। साथ ही यह दिखाने की कोशिश की है कि शासन के आतताई रूप से हर किसी को कष्ट होता है, चाहे वह शासक हो, चाहे वह जनता हो, चाहे वह सामान्य जनता हो या लॉर्ड कर्जन हो। यह उस समय लिखा गया गद्य का नमूना है जब प्रेस पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई थी, प्रेस बैन पर बैन था। ऐसी स्थिति में विनोद प्रियता, चुलबुलापन, संजीदगी, नवीन भाषा प्रयोग, रवानगी के साथ साथ एक साहसिक गद्य का ये नमूना है। तो बच्चों, इस पाठ में दो कहानियां हैं। लॉर्ड कर्जन के साथ साथ उन्होंने यह बताने का प्रयास किया है लेखक ने कि लॉर्ड कर्जन को संबोधित करके पूरा पाठ लिखा गया है। इसका जो सेंट्रल आइडिया हमने आपको बताया, तो लॉर्ड कर्जन से वो ये बताना चाहते हैं लेखक, यहाँ पर एक कहानी बताई उन्होंने कि वास्तव में आपके साथ में जो आपकी दुर्गति हुई है, भाई आपको हिंदुस्तान ने सब कुछ दिया, यहाँ पर सोने के सिंहासन पर आप बैठे, आपकी श्रीमती जी भी सोने के सिंहासन पर बैठी, है ना। और जब सवारी निकलती थी तो आपकी सवारी, आपका हाथी सबसे आगे रहता था, आपको ज़्यादा सम्मान मिलता था। लेकिन हिंदुस्तान में आपने सब कुछ सुख भोगे हैं, हिंदुस्तान ने आपको सब कुछ दिया, लेकिन आपने क्या किया? आपने हिंदुस्तान के साथ में सब वही सब कुछ किया जो कि क्या नहीं करना चाहिए था। आपने हिंदुस्तानियों की कोई भी बात नहीं सुनी, आप हमेशा मनमौजीपन किए। आपने हमेशा जो है तो आपका उद्देश्य यही था कि किस तरीके से हम हिंदुस्तानियों को दुख पहुंचाएं। यहाँ की जनता बेचारी परेशान थी, है ना। जैसे उन्होंने बताया यहाँ पर देखिए कि ये बता दिया जैसे क्या है, गरम तवा होता है ना, उसमें पानी की बूंद डाल दी जाती है, तो जैसे वो क्या है तड़पती यहाँ से वहाँ क्या है नाचती रहती है और बाद में क्या है जल करके सूख जाती है। सिमिलरली आपने भी वही हिंदुस्तानियों के साथ में किया। तो बंगाल का विभाजन कराया। बंगाल के विभाजन में कोई भी खुश नहीं था, लेकिन हुआ क्या, जनता गिड़गिड़ाती रही, आप नहीं माने। तो लेखक ये कहता है कि देखिए आप जो है अपने मन पसंदीदा ऑफिसर को रखना चाहते थे, लेकिन क्या जूनियर को आपने रखने की कोशिश की, सीनियर को इग्नोर कर दिया, सीनियर ने आपकी कंप्लेन कर दी और बाद में आपको क्या है अपने जूनियर को ही अपने काउंसिल में रखने के लिए आपने जो प्रयास किया और ब्रिटेन में वहाँ पर के राजा को आपने क्या चिट्ठी लिखी, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या है और धमकी आपने दिया कि भाई अगर आप इसको नहीं रखेंगे तो मैं इस्तीफा देता हूँ। आपका इस्तीफा स्वीकार कर लिया गया। तो माय लॉर्ड आप ये समझो कि भाई क्या है, वास्तव में हम हिंदुस्तानी नहीं चाहते थे कि आप यहाँ से जाएं। पहले तो आपको पसंद नहीं करते थे, है ना, सोचते थे कि आप यहाँ पर रहें ही नहीं, लेकिन जब आप दोबारा फिर से बना दिए गए, हिंदुस्तानियों की इच्छा पूरी नहीं हुई, अर्थात आपको दोबारा फिर से भगवान ने बना दिया वायसराय। लेकिन देखिए आप जो यहाँ पर दोबारा जब वायसराय बने तो आपका यह मानना था कि भाई आप दोबारा मैं इतना ऐसा काम कर जाऊंगा कि किसी भी दूसरे वायसराय को आने की, आने पर क्या आराम से सोना, सोता रहेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और आप क्या है, ना खुद चैन से सोए, ना हिंदुस्तानियों को चैन से रहने दिया। तो इसमें क्या उन्होंने, राइटर ने क्या दो कहानी बताई है ना। ये बताया उन्होंने कि पहले तो उन्होंने शिव शंभू की दो गायों की का जिक्र किया, है ना? उन्होंने बताया कि भाई कि हम हिंदुस्तानी हैं, आपके दुख से हम दुखी हैं। हम ऐसे, हम क्या है, ऐसे बुजदिल लोग नहीं हैं, हिंदुस्तानी हैं कि हम किसी के दुश्मन के भी दुख में हम दुखी होने वाले लोग हैं। ठीक है, हमें मानवता है। वो बता रहे हैं शिव शंभू की दो गायों का बताया कि हम हिंदुस्तानियों में क्या है, एक बार क्या हुआ कि एक शिव शंभू के दो गायें थी, उनमें से एक अधिक बलशाली थी और दूसरी कमजोर थी। तो बलशाली जो थी तो कमजोर को मार मार कर उसका पूरा खाना खा लेती थी, उसको गिरा देती थी, है ना। तो क्या हुआ, उसका जो शिव शंभू ने क्या किया कि अपने पुरोहित को बुलाया और जो क्या है, जो ताकतवर थी गाय, उसको क्या है, मजबूत थी, उसको दान कर दिया। होता क्या है बताए माई लॉर्ड, यहाँ पर क्या हुआ कि जो कमजोर गाय थी ना, वो क्या मजबूत गाय को, बलशाली गाय को घर से चले जाने पर वो खुश नहीं होती है, बल्कि क्या है, वह उस दिन जो तो भूखी खड़ी रही, चारा को छुआ तक नहीं। माई लॉर्ड क्या है, जहाँ जिस देश पर पशुओं के आपस में बिछड़ने के समय पर ऐसी दशा होती है, तो वहां पर मनुष्य जो है कि कैसी दशा होती होगी, ये अंदाजा लगाना कठिन है। वास्तव में आप जो है इस बात को महसूस नहीं कर पा सकते कि यहाँ हिंदुस्तान में पशु पक्षियों में भी इतनी सेंसिटिविटी है, तो यहाँ के मनुष्य में कितनी सेंसिटिविटी नहीं होगी। हम आपके दुख दर्द को देख करके खुश नहीं हैं। ये बात सही है कि आप जो है महाराज साहब जो है, आप जो लॉर्ड कर्जन साहब, आपने हम लोगों का कोई कल्याण नहीं किया है ना। आप तो कैसर जार और नादिर शाह से ज़्यादा जो है तो डिक्टेटरशिप में कहा जाए तो आपका जो तो दया नाम की चीज नहीं थी, तुम्हारे आंखों में क्या था, पानी नहीं था शायद हम हिंदुस्तानियों के लिए। फिर भी क्या है, हम ये चाहते हैं कि भाई आप जो है तो जाते जाते एक छोटा सा बड़प्पन अगर आप दिखा जाते, एक बार कहते कि अरे हिंदुस्तानियों, मैंने आपके साथ में कोई भी अच्छा काम नहीं किया, लेकिन अब मैं जा रहा हूं, मुझे माफ़ करना, लेकिन अब माय लॉर्ड आप ऐसा नहीं कर सकते हो। उन्होंने इस बात को बताने के लिए कहानी बताया राइटर ने कि बता रहे थे कि एक बार क्या हुआ, यहाँ पर एक नर सुल्तान की कहानी जो बता रहे हैं कि एक गीत गाया जाता है वहाँ पर। तो नर सुल्तान में क्या है कि एक बार बताया कि उनके यहाँ पर विपत्ति आई और कई साल तक वो सुल्तान ने जो तो नरवरगढ़ में जाकर के एक स्थान पर उन्होंने काटे थे। नरवरगढ़ ये शिवपुरी के आसपास है, तो ये पुराना जो तो ऐतिहासिक स्थान है। तो वहाँ पर उन्होंने क्या है, हाँ, इस बात को उन्होंने यहाँ पर काटे। तो उन पर चौकीदारी से लेकर के कई ऊँचे पद पर उन्होंने काम किया, है ना। जिस दिन घोड़े पर सवार होकर के वह उस नगर से विदा हुआ राजकुमार, तो नगर द्वार से बाहर निकला और नगर की जो रीति है, ठीक है, जिस रीति से उसने अभिवादन किया, तो सुनिए, वो बता रहे हैं कि माई लाड सुनिए, उसने आँखों में आँसू भर करके कहा कि प्यारे नरवरगढ़, मेरा प्रणाम ले, आज मैं तुझसे जुदा होता हूँ, तू मेरा अन्नदाता है, अपनी विपत्ति के दिन मैंने तुझसे काटे हैं, तेरे ऋण को आप बदला मैं कैसे एक गरीब सिपाही दे सकता हूँ, चुका सकता हूँ। भाई नरवरगढ़, यदि मैंने जानबूझ करके एक दिन भी आपकी सेवा में चूक की हो, यहाँ की प्रजा की शुभ चिंता न की हो, यहाँ के स्त्रियों पर के क्या है और को माता ना बहन की दृष्टि से ना देखा हो, तो मेरा प्रणाम ना लेना। तो कहना चाहिए कि इस तरीके से आप में वो क्या कैपेबिलिटी नहीं है कि आप क्या है अपनी गलती का एहसास आप कर सको। क्यों? क्योंकि आप एक क्या है संवेदन शून्य व्यक्ति हैं। इस तरीके से ये पूरे पाठ की समरी है। अब हम इस पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। तो बच्चों देखिएगा कि माई लॉर्ड विदाई संभाषण में माई लॉर्ड अंत को आपके शासन का इस देश में अंत हो गया। अब आप इस देश में, अब आप, इस समय आप, आप, आप इस देश से अलग होते हैं। इस संसार में सब बातों का अंत है, इससे आपके शासन काल का भी अंत होता। चाहे आपकी एक बार की कल्पना के अनुसार आप यहाँ के चिरस्थायी वायसराय ही क्यों ना हो जाते, किंतु इतनी जल्दी वह समय पूरा हो जाएगा ऐसा विचारना आप ही का था और न इस देश के निवासियों का।
इससे जान पड़ता है कि आपके और यहाँ के निवासियों के बीच में कोई तीसरी शक्ति है और भी है जिस पर वह यहाँ वालों का तो क्या आपका भी कोई काबू नहीं। तो राइटर कहता है कि देखिए माई लॉर्ड लॉर्ड कर्जन जी, आपको क्या है, मे बी पॉसिबल है कि आप सोचते थे कि यहाँ की परमानेंट अगर वायसराय बन जाते, फिर भी क्या है, ये आपका भ्रम था कि भाई आप हमेशा बने रहोगे। भाई ये संसार में कोई स्थायी है ही नहीं, रहा है ना कोई यहाँ, रही है ना कोई यहाँ, हमेशा कोई नहीं रहा है, चाहे हम हो चाहे आप हो, कोई भी हो, है ना। बड़े बड़े क्या है, राजा महाराजा सब हैं, सब इस दुनिया से चले गए हैं। तो चिरस्थायी वायसराय बनने के बाद में भी क्या है, आपका समय इतनी जल्दी समाप्त हो जाएगा, ये हमने नहीं सोचा था ना आपने भी सोचा था। लेकिन ईश्वर को, को कुछ और मंजूर था। इस तीसरी शक्ति है, मतलब अर्थात ईश्वर है। तीसरी शक्ति का मतलब यहाँ पर किससे है? ईश्वर से है। इस दुनिया में इस ऐसी, एक ऐसी भी शक्ति है जो कि क्या है, वो सबसे सुप्रीमो है, वो जो चाहती है वही होता है। ठीक है, तो उसने उस तीसरी शक्ति ने क्या किया, उस पर जो है किसी का वश नहीं चलता, किसी की काबू नहीं चलता, उसके सामने कोई भी ताकतवर नहीं होता। तो इसमें राइटर आगे कहता है कि बिछड़न समन बड़ा करुणोत्पादक होता है। आपको बिछड़ते देखकर आज हमारा, हमारे हृदय में क्या बड़ा दुख हो रहा है। माई लॉर्ड, आपके दूसरी बार इस देश में आने से भारतवासी किसी प्रकार प्रसन्न न थे। राइटर कहता है कि देखिए, जो बिछड़ने का समय होता है बहुत ही उसमें करुणोत्पादक करुणा होती है। कभी भी कोई किसी से, कभी किसी की बेटी की विदाई हो रही है तो आप देखिए उसमें सब जब रोते हैं तो सबके आंख में आंसू में आंखों में आंसू आ जाता है। कभी कोई इस दुनिया से किसी की विदाई होती है, किसी की डेथ होती है, तो रोकते बिलखते देखते हुए हमारे आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो राइटर कहता है कि बिछड़ने का समय, मिलने की बात अलग है। जब लोग यहाँ से बिछड़ते हैं तो क्या है, लोगों के हृदय में जो जिसमें मानवता होती है उसमें क्या है, दूसरे के दुख को भी वो लोग क्या अपना दुख समझना शुरू कर देते हैं। दुश्मन के दुख में भी लोग क्या दुखी हो जाते हैं। हम हिंदुस्तानी हैं, वास्तव में आप जब दोबारा वायसराय बने थे तो हम खुश नहीं थे, कोई भी हिंदुस्तानी खुश नहीं था। वे यही चाहते थे कि आप किसी, फिर किसी तरीके से यहाँ पर ना आवे, पर आप आ ही गए। आपके आने पर हिंदुस्तानी बहुत दुखी हुए। वे क्या है, दिन रात यही मनाते थे कि जल्द श्रीमान जी, लॉर्ड जो तो कर्जन साहब, आप यहाँ से जो तो पधार जाएँ, यहाँ से चले जाएँ। लेकिन आज क्या है, आज जब आप यहाँ से वास्तव में जब जा रहे हैं तो लोगों को खुश होना चाहिए था, हिंदुस्तानियों को। लेकिन कि आपके इस दुख को देख करके वो भी उनका हर्ष क्या है, विषाद में बदल गया, सुख उनका दुख में बदल गया, क्योंकि वो आपका दुख देख करके दुखी हो गए। इससे यह पता चलता है कि बिछड़ने का समय बहुत करुणोत्पादक होता है, बड़ा पवित्र, बड़ा निर्मल और बड़ा कोमल होता है। बैर भाव छोड़ करके शांत रस मन में पैदा हो जाता है। ये वो समय है। तो माई लॉर्ड का देश देखने का इस दीन ब्राह्मण को कभी जो तो इस जन्म में सौभाग्य नहीं होगा। लेखक कहता है कि भाई मुझे जो है तो कभी भी भाई इंग्लैंड जाने का मौका नहीं मिला, ये बात सही है। इससे ही नहीं जानता कि वहाँ बिछड़ने के समय लोगों का क्या भाव होता है। राइटर ने कहा कि जो कुछ भी हमने बताया बिछड़ने का जो कंडीशन वो अपने हिंदुस्तान के आधार पर बताई है। इंग्लैंड में क्या होता है इस बात को क्या है हमने देखा ही नहीं है, अगर मौका मिलता तो देखते। पर इस देश में पशु पक्षियों को भी बिछड़ने के समय उदास देखा गया है। एक बार अब बता रहे हैं, शिव शंभू की गायों की कहानी बता रहे हैं कि एक बार शिव शंभू के दो गायें थीं, उनमें से एक अधिक बलशाली थी। वह कभी-कभी अपने सींगों की टक्कर से दूसरी कमजोर गाय को गिरा देती थी। एक दिन वह टक्कर मारने वाली गाय पुरोहित को दे दी गई। देखा कि दुर्बल गाय उसके चले जाने से प्रसन्न नहीं हुए, बल्कि उस दिन वह भूखी खड़ी रही, चारा छुआ तक नहीं। माई लॉर्ड, जिस देश के पशुओं के बिछड़ते समय यह दशा होती है, वहां मनुष्य की कैसी दशा हो सकती है, इसका अंदाजा लगाना कठिन नहीं है।
तो राइटर यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि शिव शंभू की गाय के माध्यम से कि जहाँ के पशु पक्षी, हिंदुस्तान के पशु भी हैं, वो क्या है, जो हमें कष्ट पहुंचाते, उनको जो कष्ट पहुंचाते हैं, उनसे भी जो अलग होते हैं तो उनको दुख होता है। तो हम लोग तो मनुष्य हैं, हमारी क्या दशा होती होगी आपके इस, इस दुख दर्द को देख करके। अब आप समझ लीजिए। आगे भी इस देश में जो प्रधान शासक आए, अंत में उनको जाना पड़ा। इससे आपका जाना भी परंपरा की चाल से कुछ अलग नहीं है। तथापि आपके शासनकाल का नाटक घोर दुखांत है। और अधिक आश्चर्य की बात यह है कि दर्शक तो क्या, स्वयं सूत्रधार भी नहीं जानता था कि उसने जो खेल सुखांत समझ करके खेलना आरंभ किया था वह दुखांत हो जाएगा, जिसके कारण से जिसके आदि में सुख था, मध्य में सीमा से बाहर सुख था, उसका अंत ऐसे घोर दुख के साथ कैसे होगा। आह, घमंडी खिलाड़ी समझता है कि दूसरों को अपनी लीला दिखाता हूं, किंतु पर्दे के पीछे एक और ही लीला मय की लीला हो रही है, यह उसे खबर नहीं। राइटर यहाँ पर यह बताना चाहता है कि वास्तव में जो ईश्वरीय शक्ति है वह सुप्रीमो है, उसके आगे किसी की नहीं चलती। ठीक है, राइटर के कहने का है आशय है यहाँ पर एक से एक शक्तिशाली शासक आए, लेकिन सबको यहाँ से जाना पड़ा। ठीक है भाई, आपको भी जाना था, ये बिल्कुल बात सत्य है, लेकिन क्या है, आपने जो क्या है ड्रामेबाजी की है ना, अपने सुख के लिए, ठीक है, अपने नाम को रोशन करने के लिए, लेकिन क्या हुआ, उसका इस तरीके से अंत होगा आपने कभी सोचा ही नहीं था। ये रिजल्ट आपको मिलेगा कि आपको क्या है, यहाँ से जाना पड़ेगा हिंदुस्तान से, आपको पद से हटा दिया जाएगा, आपका इस्तीफा स्वीकार कर लिया जाएगा, ये आपने नहीं सोचा था। आप क्या है, हिंदुस्तानियों को ये दिखाना चाहते थे कि अपना ड्रामेबाजी दिखाना चाहते थे, लेकिन क्या है, ईश्वर ने दूसरा ड्रामा कर दिया, है ना। उस ईश्वर के सामने क्या है, आपन सोची और है, प्रभु सोची तत्काल। आदमी जो सोचता है वो नहीं होता, लेकिन क्या है, जो ईश्वर सोचता है वही होता है।
इस बार मुंबई में उतर करके माई लॉर्ड आपने जो इरादे ज़ाहिर किए थे, जरा देखिए तो उनमें से कौन कौन पूरे हुए? आपने कहा था कि यहाँ से जाते समय भारतवर्ष को ऐसा कर जाऊँगा कि मेरे बाद आने वाले बड़े लाटों को वर्षों तक कुछ करना न पड़ेगा। वे कितने ही वर्षों सुख की नींद सोते रहेंगे, किंतु बात उल्टी हुई। स्वयं आपको स्वयं इस बार बेचैनी उठानी पड़ी और इस देश में जैसी अशांति आप फैला करके चले गए हैं, उसके मिटाने में आपके पद पर आने वाले को ना जाने कब तक नींद और भूख हराम करनी पड़ेगी, ये मालूम नहीं। इस बार आपने अपना बिस्तरा गर्म राख पर रख दी, रखा है और भारतीयों को गर्म तवे पर पानी की बूंदों की भांति नचाया है। आप स्वयं भी खुश ना हो सके और यहाँ की प्रजा को भी सुखी ना होने दिया। इसका लोगों के चित्त पर बड़ा ही दुख है। राइटर यहाँ पर ये कहते हैं कि देखिए, जब आप जो है तो सेकंड टाइम्स जब फिर से वायसराय बन करके आए थे तो आपने कहा था कि नहीं, मैं हिंदुस्तानियों को क्या है, हिंदुस्तान में ऐसा कश कर कुछ जाऊँ, करके कुछ जाऊँगा कि मेरे बाद जो भी लॉर्ड आएँगे, जो वायसराय आएँगे, उनको क्या है, कोई भी चैन से आराम से रहेंगे, कोई काम ही नहीं करना पड़ेगा कुछ समय तक। लेकिन हुआ क्या है, वास्तव में क्या है, उनको सुख क्या देने की बात क्या, ना आप सुख ही रहे ना हिंदुस्तानियों को सुख से रहने दिया। आपने जो भी डिसीजन लिए, जो भी वर्क किया, वो सब क्या है, हिंदुस्तानी उससे परेशान हुए और आप भी क्या है, परेशान हुए। राइटर ने कह दिया कि गर्म राख पर आपने बिस्तरा रखा है, गर्म राख पर जो है तो बिस्तर रखोगे तो क्या है, राख में जो आग की चिंगारी होगी बिस्तर में रुई में घुस जाएगी और क्या पूरा बिस्तर जल जाएगा, उसमें लेटने वाला भी जल जाएगा, है ना। तो यही तो हुआ, लॉर्ड कर्जन भी क्या है, जल गए, यहाँ से चले गए ना हिंदुस्तान से। विचारिए तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई है, कितने ऊँचे होकर के आप कितने नीचे गिर गए। वास्तव में बच्चों क्या होता है, पहले व्यक्ति को अगर क्या जीवन में पहले कष्ट मिले और फिर बाद में सुख मिले तो जीवन सफल रहता है, और अगर किसी को पहले क्या सुख मिल जाए बाद में कष्ट मिले तो जीवन और नर्क हो जाता है। और लॉर्ड कर्जन किसमें थे, सेकंड टाइप के आदमी थे ना, कि पहले सुख अब क्या बाद में दुख।
राइटर ये कहता है कि भाई आपको ऐसा सुख और आराम हिंदुस्तान में मिला है, इतना सम्मान मिला है, जो कि क्या है, अलिफ लैला के अलाउद्दीन जो कई चिराग को रगड़ करके भी। अबुल हसन ने बगदाद के खलीफा की गद्दी में जो तो आँख खोल करके भी यह शान नहीं देखी, जो कि आपको दिल्ली के दरबार में जितना भी शान शौकत मिली। आपकी और आपकी लेडीजों की कुर्सी क्या थी? सोने की थी। आपके प्रभु महाराज के जो छोटे भाई और उसकी पत्नी की चांदी की थी। आप दाहिने थे, वह बाएँ। आप प्रथम थे, वे दूसरे। इस देश के सब रईसों ने आपको सलाम पहले किया और बादशाह के भाई को पीछे। जुलूस में आपका हाथी सबसे आगे चलता था, सबसे ऊँचा था। हौदा, चवर, छत्र आदि सब बढ़ चढ़ कर थे। सारांश यह है कि ईश्वर और महाराज एडवर्ड के बाद इस देश में आप ही का एक दर्जा था, किंतु किंतु उसमें से किंतु इसमें से सारांश है कि ईश्वर और महाराज एडवर्ड के बाद इस देश में आप ही का एक दर्जा था, किंतु आप देखते हैं कि जंगी लाट के मुकाबले में आपने पटकनी खाई, सिर के बल नीचे आ रहे। आपके स्वदेश में वही ऊँचे माने गए, आपको साफ नीचा देखना पड़ा। पद त्याग की धमकी से भी ऊँचे ना हो सके। राइटर कहता है कि भाई देखिए, हिंदुस्तान में आपको हमेशा ऊंचाई का दर्जा दिया, सम्मान दिया, सब कुछ हुआ, लेकिन क्या है, आप अपने देश में ही नीचे हो गए। आपने इस्तीफा देने की जो तो धमकी दिया, लेकिन इसके बाद में भी उससे आपका काम नहीं चला। आप बहुत धीर गंभीर प्रसिद्ध थे। उस सारी धीरता गंभीरता का आपने इस बार काउंसिल में बेकानूनी कानून पास करते और कन्वोकेशन वक्तृता देते समय दिवाला निकाल दिया। यह दिवाला तो इस देश में हुआ, उधर विलायत में आपके बार बार इस्तीफा देने की धमकी ने प्रकाश में ये कर दिया, ज़ाहिर कर दिया कि आपकी जड़ें हिल गई। और अंत में वही भी जो तो आपको दिवालिया वहाँ पर होना पड़ा। धीरता, गंभीरता के साथ दृढ़ता को भी तिलांजलि देनी पड़ी। इस देश के हाकिम आपकी ताल पर नाचते थे। राजा महाराजा डोरी हिलाने से सामने हाथ बांधे हाजिर होते थे। आपके एक इशारे में प्रलय होती थी। कितने ही राजों को मिट्टी के खिलौने की भांति आपने तोड़ फोड़ डाला। कितने ही मट्टी काट के खिलौने आपकी कृपा के जादू से बड़े बड़े पदाधिकारी बन गए। आपके इस इशारे में इस देश की शिक्षा पायमाल हो गई, स्वाधीनता उड़ गई, बंगदेश के सिर पर आरह रख गया, आरा रख दिया गया। आह, इतने बड़े माइलाड का यह दर्जा हुआ कि फौजी अफसर उसके इच्छित पद पर नियत न हो सका और उनको उसी गुस्से में के मारे इस्तीफा दाखिल करना पड़ा, पर वह भी मंजूर हो गया। उसका रखाया एक आदमी नौकर न रखा, उल्टा उन्हीं की न जो तो निकल जाने को हुक्म मिल गया। तो राइटर यहाँ पर यह बताना चाहता है कि भाई आपने क्या किया, आपने जो जो भी हिंदुस्तान में आपको सब कुछ मान सम्मान सब कुछ मिला, सब ठीक है, लेकिन आपने हिंदुस्तान का कोई भी जहाँ पर पहले तो आपकी स्थिति की जो जैसे चाहे, जिसको बनाना चाहे तो उसको बनाया, जिसको बिगाड़ना चाहे तो उसको मनमौजी किया, बिगाड़ दिया, सब कुछ होता रहा। यहाँ की शिक्षा <coughs> शिक्षा व्यवस्था है उसको क्या मिट्टी पलित कर दिया, है ना, अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार कर दिया, यहाँ के लोगों की आज़ादी को क्या नस्त नाबूद कर दिया, ठीक है। बंगाल का क्या मैं के सिर पर आरा रख दिया, उसको क्या टू पार्ट्स उसके कर दिए, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल के रूप में बना दिया, ठीक है। बंगाल का विभाजन 1905 को हुआ था, सब कुछ आपने कर दिया, लेकिन क्या है, समय की गति देखिए कि आप एक फौजी अफसर को भी क्या है उसकी नौकरी पर नहीं रख पाए और उल्टा आपको ही क्या है अपने पद से इस्तीफा देना पड़ गया।
बच्चों, इसके बाद है उस समय आपका बहुत ऊंचे चढ़ कर के गिरना यहाँ के निवासियों को दुखित कर रहा है। जिस समय आपका बहुत ऊंचे चढ़ कर के गिरना यहाँ के निवासियों को बहुत दुखित कर रहा है, गिर करके पड़ा रहना उससे भी अधिक दुखित करता है। बात यह है कि जैसे यहाँ पर क्या है, गिर करके पड़े रहना, जैसे राइटर यहाँ पर व्यंग कर रहा है भाई क्या गिर करके पड़े रहना मतलब क्या है? देखिए उनको वायसराय पद से हटा, उनका इस्तीफा तो स्वीकार कर लिया गया, उनको पद से क्या है त्याग पत्र स्वीकार कर लिया गया, लेकिन उनको ये कह दिया गया कि जब तक दूसरा वायसराय नहीं आ रहा है तब तक आप कार्यकारी वायसराय हैं, मतलब कोई अब डिसीजन नहीं ले सकते हैं, है ना, नाम मात्र के लिए कुर्सी पर बैठे रहेंगे। ये चीज़ क्या होती है, बहुत खलती है। राइटर यही बता रहा है कि आपका पद छूट गया तथापि आपका पीछा नहीं छूटा है ना। एक अदद अदना क्लर्क जिसे नौकरी छोड़ने के लिए एक महीने का जो तो नोटिस मिल गया हो, नोटिस की वो जो टाइम जो पीरियड है, अवधि मतलब टाइम पीरियड जो होता है, वो उससे क्या होता है, उसको घृणा होती है। आपको जो इस समय अपने पद पर रहना जो तो कहाँ तक पसंद है, ये आप ही जानते होंगे। आपको लगता होगा कि कितनी जल्दी हम यहाँ से इंग्लैंड चले जाएं। अपनी दशा पर आपको क्या है, कैसी घृणा आती है, इस बात के जान लेने का इन देशवासियों को अवसर तो नहीं मिला, पर पतन के पीछे इतनी उलझन में पड़ते उन्होंने किसी को नहीं देखा। हम लोगों ने, है ना, कि पतन हो गया इसके बाद में भी उलझन परेशानियां फिरी, है ना। अर्थात जिसमें क्या है, कहीं पर कोई आदमी क्या है उसे परेशानियां आई तो भाई पतन किसी का हुआ, किसी का अंत हुआ तो सीधे अंत हो गया, लेकिन आपका अंत क्या हुआ, अंत होने के बाद में भी आपका कष्ट जो तो दुख दर्द क्या कम नहीं हुआ। आगे राइटर कहता है कि माय लॉर्ड, एक बार अपने कामों की ओर ध्यान दीजिए, आप किस काम को आए थे और क्या कर चले। भाई आप शासक हैं, शासक जो होता है, राजा जो होता है, जनता के क्या होता है, माता पिता की तरह होता है, है ना। कहते कि बरसत हर्षत लोग सब करसत लखे न कोई, तुलसी प्रजा स्वभाव ते भूप भानुसम होए। जैसे क्या होता है, वास्तव में राजा को क्या होना चाहिए, शासक को क्या होना चाहिए, सूर्य की तरह होना चाहिए। जैसे सूर्य क्या करता है, इसी धरती से पूरा जो तो पानी इवोपरेट करके ले जाता है ऊपर, है ना। पानी धीरे धीरे क्या है करते हैं, गर्मी से पूरा पानी भाप बन करके उड़ जाता है, चला जाता है। लेकिन किसी को पता नहीं चलता, किसी को कोई कष्ट नहीं होता कि पानी यहाँ से समाप्त हो गया। और बाद में क्या होता है, वही पानी इकट्ठा करके और बाद में बारिश के रूप में फिर पूरा का पूरा पानी आकर फिर धरती में जब तो जब वो बरसता है तो सभी लोग प्रसन्न होते हैं। लेकिन वो पानी कहीं दूसरी जगह का नहीं, यहीं का पानी है, इसी धरती का पानी है और इसी धरती में आ गया वापस। तो जब लेकिन जब उसे क्या खींचा गया है, बरसने पर तो सभी खुश होते हैं, लेकिन जब वह क्या है, इस धरती से पानी खींचता है सूर्य अपनी गर्मी के द्वारा, तो किसी को पता नहीं चलता। तो राजा को क्या होना चाहिए बच्चों, हमेशा क्या है, जो उसकी प्रोसेस है सूर्य की तरह होनी चाहिए, टैक्सेशन आदि सभी चीज की। लेकिन यहाँ पर क्या है, राइटर कहता है कि शासक जो होता है प्रजा के प्रति कुछ तो कर्तव्य होता है, यह बात आप निश्चित मानते होंगे। सो कृपा करके बताइए कि क्या कर्तव्य आप इस देश की प्रजा के साथ पालन कर चले। बोले कि आप यहाँ पर छह साल तक रहे, आपने अपनी कौन सी ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी जनता के प्रति आपने की, कौन सा ऐसा वर्क किया जिससे आप जनता का के फेवर में हुआ। क्या आंख बंद करके मनमाने हुक्म चलाना और किसी की कुछ ना सुनने का नाम ही शासन है? राइटर कहता है कि मनमौजीपन करना, आंख बंद कर लेना, है ना, क्या किसमें हो रहा है, किससे क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या नहीं, हमने बोल दिया तो बोल दिया, ये कोई शासन व्यवस्था थोड़ी है। क्या प्रजा की बात पर कभी कान ना देना, माने जनता की बात ही नहीं सुन, बातें ही नहीं सुनना, उसको दबा करके उसकी मर्जी के विरुद्ध, है ना, अपनी जिद में जो तो काम किए जा ले जाना, यही शासन कहलाता है। ऐसा शासन तो हो ही नहीं सकता बच्चों, है ना। भाई जनता के लिए राजा जब है, जब प्रजा है तो राजा है, और प्रजा का हित है तो राजा का हित है। एक काम तो ऐसा बताइए जिसमें आपने जिद छोड़ करके प्रजा की बात पर ध्यान दिया हो।
अर्थात कोई भी ऐसा काम आपने नहीं किया जिसमें क्या है, प्रजा का कल्याण हुआ हो, बस आपने अपनी जिद पूरी की है। इसके बाद राइटर कहता है कि कैसर जार भी घेरने घोटने से प्रजा की बात सुन लेते हैं, पर आप एक मौका तो बताइए जिसमें किसी अनुरोध या प्रार्थना सुनने के लिए प्रजा के लोगों को आपने अपने निकट फटकने दिया हो और उनकी बात सुनी हो। यहाँ पर क्या है, कैसर और जार, ये बच्चों क्या है, कैसर जो था ये रोमन तानाशाह जूलियस सीजर के नाम से, ठीक है, बना शब्द है जो कि तानाशाह जर्मन शासकों के लिए प्रयोग होता है। और जार यह भी जूलियस सीजर के से बना शब्द है जो विशेष रूप से रूस के जो तानाशाह जो शासक जो थे उनके लिए प्रयुक्त होता था। आगे राइटर कहता है कि नादिर शाह से ने जब दिल्ली में कत्लेआम किया था तो आसिफ जाह के तलवार गले में डालकर गले में डालकर के प्रार्थना करने पर उसने कत्लेआम उसी दम रोक दिया था। राइटर ये कहता है कि देखिए नादिर शाह ने क्या एक हुक्म दिया था कि दिल्ली के सभी लोगों पर उसने क्या है कत्लेआम करा दिया, लेकिन जैसे उसने क्या किया, आसिफ जाह के तलवार जो तो उसने गले में रखी तो उसने क्या है प्रार्थना किया कि भाई आप हम लोगों को मत मारिए, तो क्या उसकी विनती करने पर क्या है गिड़गिड़ाने पर उसे कत्लेआम को रोक दिया गया। उसे न बस नहीं रोका गया, पूरी दिल्ली में कत्लेआम रोक दिया गया था। राइटर कहता है कि लेकिन आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाने पर भी आपने क्या है विच्छेद न करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया। माने हिंदुस्तान की आठ करोड़ जनता जो थी वो क्या आपके सामने हाथ जोड़ रही थी कि आप बंगाल का विभाजन मत कराइए। बंगाल का मतलब समझिए बच्चों, मतलब जो ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल के रूप में 1905 में उन्होंने बना दिया था। जो आपका ईस्ट बंगाल है, ये ईस्ट बंगाल क्या है, आज जो बांग्लादेश है वो क्या है, तो यहाँ पर क्या है जातीय आधार पर उन्होंने क्या कर दिया था, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल टू पार्ट्स इसके कर दिए थे, है ना। तो अगर ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल नहीं होता तो क्या होता, आज ये स्थितियाँ नहीं होती ना।
वो भारत से अलग नहीं होता, लेकिन क्या है, पहले से ही उन्होंने अलग कर दिया था जाति धर्म के आधार पर। तो कहते हैं कि जहाँ पर बंगाल की जनता जो थी या हिंदुस्तानी लोग जो थे, वो क्या है, इस बात का विरोध कर रहे थे और इसके लिए उन्होंने क्या किया, प्रार्थना किया, विनती किया, लेकिन आपने किसी की बात नहीं सुनी। इस समय आपकी शासन अवधि पूरी हो गई है, तथापि बंग विच्छेद किए बिना घर जाना आपको पसंद नहीं है। भाई आपका टाइम ड्यूरेशन पूरा हो गया, छः साल का जो समय था अब आपको हटा दिया गया। इसके बाद में भी क्या है, आप बंगाल के विभाजन के काम में उस प्रोसेसिंग में क्या आप लगे ध्यान दे रहे हो ज़्यादा। नादिर से भी बढ़कर के आपकी जिद है साहब। क्या समझते हैं कि आपकी जिद से प्रजा के जी में दुख नहीं होता? आप विचारिए तो एक आदमी को आपके कहने पर पद न देने से आप नौकरी छोड़े जाते हैं। इस देश की प्रजा को भी यदि कहीं जाने की जगह होती तो क्या वह नाराज होकर इस देश को छोड़कर न जाते? राइटर कहते भाई देखिए, आप जो है एक आदमी को रखवाना चाहते थे और आपकी जिद पूरी नहीं हुई तो ठीक है, आपको नौकरी छोड़कर आपको अपने देश के चले गए। भाई अगर हम लोगों के पास कोई ठिकाना होता ना, हमारी जब जिद ना पूरी होती तो हम लोग क्या है, हमारी बात भी आप नहीं सुनते तो हम लोग भी कहीं चले जाते, लेकिन कहाँ जाएं। यहाँ की प्रजा ने आपकी जिद पर का फल यहीं देख लिया है। इससे उसने देख लिया है कि आपकी जिस जिद ने इस देश की प्रजा को पीड़ित किया है, आपको भी उसने कम पीड़ा ना दी। यहाँ तक कि आप स्वयं उसका शिकार हुए। यहाँ की प्रजा वह प्रजा है जो अपने दुख और कष्टों की अपेक्षा परिणाम का अधिक ध्यान रखती है। वह जानती है कि संसार में सब चीजों का अंत है, दुख का समय भी एक दिन निकल जाएगा। इसी से सब दुखों को झेलकर पराधीनता सहकर भी वह जीती है। माय लॉर्ड, इस कृतज्ञता की भूमि की महिमा आपने कुछ ना समझी और ना यहाँ की दीन प्रजा की श्रद्धा भक्ति अपने साथ ले जा सके। इसका बड़ा दुख है। राइटर ये कहता है कि देखिए, वास्तव में भाई आपका जो जिद आपने जो किया उसका जो तो परिणाम का रिजल्ट आपने देख लिया। भाई यहाँ की जनता को मालूम है ना, यहाँ की जनता तो क्या है, भगवान श्रीमद् भागवत गीता को पढ़ती सुनती है, जिसमें क्या है, कहा गया है कि अवश्य में भोक्तव्यम कृत कर्म शुभाशुभ, कि हर किसी को क्या है, अपने अच्छे और बुरे कर्मों का फल भोगना पड़ता है।
जो कोई जैसा कर्म करेगा वैसा फल देगा भगवान। यह है गीता का ज्ञान। तो यहाँ के लोग इस क्या है, आपकी ने जो भी पीड़ा दिया उसको झेल लिया, ठीक है। यहाँ के लोग क्या दुख और कष्ट की अपेक्षा क्या उसके रिजल्ट पर देखते हैं कि अंत भला तो सब भला। उनको मालूम है कि दुनिया में हर चीज का अंत है, तो, तो आपका भी अंत हो जाएगा, उनको मालूम था। इसलिए क्या है, गुलाम है तो गुलामी का भी कभी ना कभी अंत होगा। इसलिए भले आज हम गुलाम हैं, कभी ना कभी हम क्या आज़ाद हो जाएंगे। इस बात का उन्हें पूरी तरह से क्या यहाँ के हिंदुस्तानियों को क्या है, ज्ञान है। तो यहाँ की जनता से आपने क्या है माय लॉर्ड, श्रद्धा भक्ति के भाव आप नहीं सीख सके, है ना। यहाँ के लोगों के विचारों से आप प्रभावित नहीं हुए, इस बात का हमें दुख है। इस देश के शिक्षितों को तो देखने की आपकी आंखों में ताब नहीं। अनपढ़ गूंगी प्रजा का नाम कभी-कभी आपके मुंह से निकल जाया करता है। उसी अनपढ़ प्रजा में नर सुल्तान नाम के एक राजकुमार का गीत गाया जाता है। एक बार तो यहाँ पर राइटर कहते हैं, देखिए पढ़े लिखे लोगों को जाने दीजिए ना, आप पढ़े लिखे लोगों को क्या आप झेल पाएंगे? अनपढ़ लोगों के बारे में अगर आप जो ध्यान देंगे तो उसमें से क्या है, उनके बारे में ज़्यादा अगर आप चर्चाएं करते हो तो सुनिए कि यहाँ पर क्या है, एक नर सुल्तान था जो राजकुमार का वो गीत हमेशा गाया जाता है लोक कथाओं में, गीत लोकगीतों में। तो हुआ क्या था कि एक बार नर सुल्तान के यहाँ पर आपत्ति आई, उसका राज वगैरह सब छीन छन गया। कई साल सुल्तान जो है तो अपने जीविकोपार्जन के लिए नरवरगढ़ में जाकर के और चपरासी चौकीदारी का काम करना पड़ा उनको। बाद में क्या है, उनके टैलेंट के आधार पर उनको धीरे धीरे उनका प्रमोशन हुआ। एक दिन ऐसा भी आया कि वापस उनका राजपाट मिल गया। अब नरवरगढ़ से वापस जब उनको जाना था तो जिस दिन वो घोड़े पर सवार होकर के और उस नगर से वो विदा लिए, तो नगर के द्वार से बाहर आकर के उस नगर को जिस रीति से उन्होंने अभिवादन किया था वह सुनिए माय लॉर्ड। और उसके आंखों में आंसू भर करके उसने कहा था कि प्यारे नरवरगढ़, मेरा प्रणाम ले, आज मैं तुझसे जुदा हो रहा हूँ, तू मेरा अन्नदाता है। अपनी विपत्ति के दिन मैंने तुझमें काटे हैं, तेरे ऋण का बदला मैं गरीब सिपाही नहीं दे सकता। भाई नरवरगढ़, यदि मैंने जानबूझ करके एक दिन भी अपनी सेवा में कोई चूक की हो, यहाँ की प्रजा को की शुभ चिंता ना की हो, यहाँ की स्त्रियों को माता और बहन की दृष्टि से ना देखा हो, तो मेरा प्रणाम ना ले, नहीं तो प्रसन्न होकर के एक बार मेरा प्रणाम ले और मुझे जाने की आज्ञा दे। तो ये क्या है, नर सुल्तान की बात है। मतलब क्या है कृतज्ञता, जो हम जहां पर हमने क्या है, जहां पर हमारा जो जीवन दाता, अन्नदाता है, जो जीवन दाता है, है ना, उसके प्रति हमारे क्या है, कुछ न कुछ क्या है, समर्पण भाव होना चाहिए, त्याग होना चाहिए, उसके प्रति हमें एहसान मानना चाहिए, कृतज्ञता होनी चाहिए। लेकिन राइटर कहता है कि माई लॉर्ड, जिस प्रजा में ऐसे राजकुमार का गीत गाया जाता है, उसके देश में क्या आप भी चलते समय कुछ संभाषण करेंगे, कुछ बोलेंगे आप? क्या आप कह सकेंगे? राइटर कहता है क्या आपको अपनी गलती महसूस होगी तो फील करेंगे आप? क्या आप ये कहेंगे कि अभागे भारत, मैंने तुझसे सब प्रकार का लाभ उठाया, तेरी बदौलत वह शान देखी जो इस जीवन में असंभव है। तूने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा, पर मैंने तेरा बिगाड़ा, तेरे बिगाड़ने में कुछ कमी न की। संसार के सबसे पुराने देश, जब तक मेरे हाथ में शक्ति थी, तेरी भलाई की इच्छा मैंने मेरे जी में कभी भी नहीं थी। अब कुछ शक्ति नहीं है जो तेरे लिए कुछ कर सकूं, पर आशीर्वाद करता हूं कि तू फिर उठे और अपने प्राचीन गौरव और यश को फिर से लाभ करे, प्राप्त करे। मेरे बाद आने वाले तेरे गौरव को समझें। राइटर कहता है क्या आप इतना बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते। आप कह सकते हैं इतना, लेकिन और इस देश जो है, और यह देश आपकी पिछली सब बातें भूल सकता है, लेकिन क्या है माय लॉर्ड, आप में इतनी उदारता ही नहीं कि आप अपनी गलती को मान स्वीकार कर लें। तो बच्चों इस तरीके से ये पूरा का पूरा चैप्टर पूरा होता है। अब इसमें आते हैं प्रश्नोत्तर। प्रश्नोत्तर में पहला प्रश्न है कि शिव शंभु की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है? तो बच्चों शिव शंभु की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक यह बताना चाहता है कि हम हिंदुस्तानियों में मानवतावादी दृष्टिकोण ज़्यादा है। वे बताना चाहते हैं कि जिस देश में पशुओं के बिछड़ने के समय उनकी ऐसी दशा होती है, वहाँ पर क्या है, मनुष्य आपस में क्या है, जब बिछड़ते हैं तो उनकी दशा कैसी होती होगी। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर क्या जो आदमी कष्ट देता है ना, वो भी अगर क्या दूर होता है तो हम हिंदुस्तानियों को कष्ट होता है। दुश्मनों के दुख में भी हमें क्या है, देखने पर दुखी होते हैं हम ऐसे हिंदुस्तानी। आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ा करके विच्छेद न करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया। यहाँ किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया गया है? तो यहाँ पर बच्चों बंगाल के विभाजन की घटना है। 1905 में बंगाल प्रदेश था, उस बंगाल प्रदेश को दो हिस्सों में बांट दिया गया था, पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल के रूप में, है ना। जो ईस्ट बंगाल है वो आज बांग्लादेश में, बाद में आज़ादी के समय, है ना, उस ईस्ट बंगाल को पाकिस्तान को दे दिया गया था और उसका नाम पूर्वी पाकिस्तान था। बाद में क्या है, वह स्वतंत्र देश बन गया और बांग्लादेश बन गया। वेस्ट बंगाल हिंदुस्तान का एक प्रदेश है। तो 1905 में क्या है, लॉर्ड कर्जन ने ही बंगाल प्रांत का विभाजन किया था। उस घटना का यहाँ पर जिक्र किया गया है। कर्जन को इस्तीफा क्यों देना पड़ा? कर्जन को इस्तीफा देने के पीछे जो राइटर बता रहे हैं कि वास्तव में ये लॉर्ड कर्जन जो थे कि काउंसिल में अपने मनपसंद का एक सदस्य नियुक्त करना चाहते थे और सीधी सी बात यह है कि एक व्यक्ति को उन्होंने क्या है, ऑफिसर को नियुक्ति करना चाहते थे मनपसंद, है ना, और उसमें क्या है, वो नहीं कर पाए। जूनियर था वो, शायद सीनियर को छोड़ करके जूनियर को उन्होंने क्या है आगे प्रमोट कर रहे थे, और जिसके चलते चलाते क्या है, जो उनकी शिकवा शिकायत हुई और शिकवा शिकायत हुई तो क्या है, उन्होंने क्या है, अपनी बात पर, इस बात पर जोर दिया कि भाई मैंने जो डिसीजन लिया है, मुझे यहाँ पर काम करना है, मुझे देखना है, तो मैं अपने आधार पर काम करूँगा। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को उन्होंने इस्तीफा दे दिया, कर रहा मेरे आधार पर काम नहीं होगा तो मैं इस्तीफा देता हूँ। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा भैया दो इस्तीफा, तुम्हारा इस्तीफा स्वीकार है, तुम अब क्या है इस्तीफा दे दिया, इस्तीफा स्वीकार है, तुम अब काम में अभी बने रहो जब तक कोई दूसरा वायसराय नहीं आता है। विचारिए तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई, कितने ऊंचे होकर के आप कितने नीचे गिरे, आशय स्पष्ट कीजिए। राइटर यहाँ पर ये कहता है लॉर्ड कर्जन को कि देखिए हिंदुस्तान में आपको कितनी इज्जत मिली, कितना आपको क्या शौक शान से आप जिंदगी, शान भरी जिंदगी जीते रहे थे कि आपको सोने का सिंहासन मिला, आपको जब रथ यात्रा निकलती थी तो आपका हाथी क्या है सबसे पहले रहता था। यहाँ हिंदुस्तान के सभी राजे रजवाड़े रईस सभी आपको क्या है आपके सामने हाथ जोड़कर खड़े रहते थे। और आज क्या स्थिति हो गई, आज स्थिति हो गई कि आप क्या है यहाँ पर के मिट्टी में मिल गए, आपको क्या है इस्तीफा देना पड़ा, आप पद से हटा दिए गए। माने कितनी ऊंचाई पर जाकर के, और कोई कोई भी चीज़ है कितनी ऊंचाई पर जाने के बाद कैसे जब गिरेगी तो कितने नीचे में जाएगी तो क्या उतना नष्ट होना है, मतलब क्या है कितना सम्मान था, आज क्या सम्मान, हालत, कितनी इज्जत थी, आज आपकी बेइज्जती हो गई। आपके और यहाँ के निवासियों के बीच में भी कोई तीसरी शक्ति है। यहाँ तीसरी शक्ति किसे कहा गया है, तो यहाँ पर तीसरी शक्ति ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए नहीं कहा गया है, है ना। तीसरी शक्ति क्या है, ईश्वरीय शक्ति के लिए कहा गया है। तो बच्चों यहाँ ईश्वरीय शक्ति जो होती है वो क्या होती है, आज कहीं पर कोई कितने भी अपने आप को कितना सुप्रीमो समझे, लेकिन उस परब्रह्म परमेश्वर के सामने क्या है, किसी की नहीं चलती। जो करना होता है वह ईश्वर करता है, आदमी जो सोचता है वह कुछ नहीं होता है, ईश्वर जो चाहता है वही होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। ये सुना है आप लोगों ने ना, तो बस यही समझिए। तो बच्चों इस तरीके से आप लोगों ने इसे पढ़ा और इससे और भी इसके अंदर कई धीरे धीरे कई क्वेश्चंस जो बनते हैं उनसे संबंधित जैसे क्वेश्चंस को क्या पैराग्राफ में आप वाइज जो भी प्रॉब्लम होगी आप क्या उसे आप भेजिए।
ये क्वेश्चन के आंसर्स आप कॉपी में लिखिए और हमें सेंड करिए कि आपने काम किया है कि नहीं किया है, यही आपका होमवर्क है। और जो भी इससे संबंधित क्वेश्चन है आप सेंड करिए, उसका हम आंसर्स देंगे। ओके स्टूडेंट्स, इसे लर्न जरूर करिएगा, लिखने के बाद में इसे लर्न भी करना है, वही होमवर्क है, लिखना बस नहीं। Okay students, thank you.